Hello friends, welcome to the channel. आज इस वीडियो के अंदर हम गाला के 2022 के पेपर सेट के साइंस सब्जेक्ट का पेपर थ्री का Section A सॉल्व करेंगे, ठीक है ना। बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते paper. Section A objective question. इसके अंदर पहला पार्ट है हमारा एमसीक्यू का। इसके अंदर पहला एमसीक्यू मुझे पूछा गया है which of the following is a decomposition reaction. तो डिकम्पोजिशन रिएक्शन को आइडेंटिफाई कैसे करते हैं? तो आइडेंटिफाई करने के लिए रिएक्टेंट्स जो होते हैं वो एक होता है और उसमें से हमें मिलते हैं प्रोडक्ट। प्रोडक्ट क्या होते हैं? मैनी होते हैं। दो या दो से ज़्यादा प्रोडक्ट्स हो गए तो इसको हम क्या बोलेंगे? रिएक्टेंट्स एक होगा लेकिन प्रोडक्ट दो या दो से ज़्यादा होगा तो इसको हम क्या बोलेंगे? डिकम्पोजिशन रिएक्शन बोलेंगे। तो यहाँ पर आप ऑप्शन देखते जाओ जिसमें एक रिएक्टेंट्स दिया होगा और मैनी प्रोडक्ट्स दिए होंगे वो मेरा क्या होगा? डिकम्पोजिशन रिएक्शन होगा। तो ऐसा एक ही ऑप्शन है ऑप्शन सी, जिसके अंदर मेरा रिएक्टेंट्स कितना है? एक है और प्रोडक्ट क्या है? दो या दो से ज्यादा, यानी कि दो है यहाँ पर, ठीक है ना। तो मेरा करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन सी, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The molecular formula of ethane is C two H six, how many covalent bonds are there in it. मतलब यहाँ पर मुझे एक दिया गया है मीथेन, सॉरी इथेन, इसके अंदर मुझे फाइंड आउट करना है कि नंबर ऑफ कोवेलेंट बॉन्ड्स कितने हैं। तो सी टू यानी कि दो कार्बन है तो कार्बन और कार्बन के बीच में सिंगल बॉन्ड बनेगा और यहाँ पर मुझे तीन हाइड्रोजन दिए सी एच थ्री और दूसरे कार्बन के साथ भी मुझे कितने दिए? तीन हाइड्रोजन यानी कि सी एच थ्री। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि टोटल कितने कोवेलेंट बॉन्ड्स हैं, एक दो तीन चार पाँच छः और कार्बन कार्बन के बीच में सात, तो टोटल कितने हैं? सात। आप यहाँ पर अगेन मैं कैलकुलेट काउंट करवा देता हूँ कैसे काउंट करना है। मान लो कि ये वाला से स्टार्ट करते हैं तो ये वाला वन, यहाँ पर सेकंड, यहाँ पर हमारा थर्ड, ये मेरा होगा फोर्थ, ये फाइव, ये सिक्स और कार्बन और कार्बन के बीच में जो है वो सेवन। तो यहाँ पर टोटल कितने कोवेलेंट बॉन्ड्स है? Seven, seven, seven covalent bonds है। मेरा करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन सी, ठीक है ना। नेक्स्ट एमसीक्यू के अंदर देखते हैं, which of the part of the kidney is blood filtrate, यानी कि किडनी के अंदर ऐसा कौन सा पार्ट है जो ब्लड को प्यूरिफाई करता है, ठीक है ना। तो वो है हमारा बाउमन्स कैप्सूल, ठीक है ना। तो हमारा आंसर आएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट एमसीक्यू देखते हैं, in which of the following can electrical energy be transform without using turbine. Turbine के बिना हम इलेक्ट्रिकल एनर्जी बना सके ऐसा कौन सा सोर्स है? तो वो हमारा सोर्स है सोलर एनर्जी का, ठीक है ना। तो हमारा करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट एमसीक्यू देखते हैं, which of the following substances has the highest optical density. तो हाईएस्ट ऑप्टिकल डेंसिटी जो है वो डिनोट की जाती है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स से, ठीक है ना। तो जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज्यादा होगा उसकी ऑप्टिकल डेंसिटी क्या होती है? ज्यादा होती है। तो यहाँ पर मैं चारों ऑप्शन की रिफ्रैक्टिव इंडेक्स यहाँ पर लिख देता हूँ, ठीक है ना। तो ग्लास का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या है, ये सारे के सारे में क्या है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स यहाँ पर लिख के दिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि सबसे हाईएस्ट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स किसका है, डायमंड का है। तो ऑप्टिकल डेंसिटी भी सबसे ज्यादा किसकी होगी, डायमंड की होगी, ठीक है ना। नेक्स्ट ऑप्शन के बारे में बात करते हैं। Which colour of light gets the most colour most disperse due to atmosphere. तो एटमॉस्फेयर की वजह से सबसे ज्यादा कौन सा कलर डिस्प्रेस होता है, तो हमारा आंसर आता है ब्लू। अभी यहाँ पर एक कंफ्यूजन होगा बेटा, ठीक है ना। हमने पढ़ा है विबग्योर, तो इसके अंदर वायोलेट जो है उसकी वेवलेंथ सबसे छोटी होती है, ठीक है ना, और ब्लू कलर की वेवलेंथ वायोलेट से तो ज्यादा ही होती है, ठीक है ना। तो सबसे कम जो होता है वो ज्यादा डिस्प्रेस होता है। डिस्प्रेस कौन ज्यादा होगा, वायोलेट। तो हमें दिखता क्यों नहीं है, क्योंकि जब सनलाइट में से बेटा एक विजिबल लाइट को आप देखोगे तो एक विजिबल लाइट के अंदर सेवन कलर्स होते हैं। इसके अंदर ब्लू कलर का पोर्शन ज्यादा होता है और वायोलेट कलर का एमिशन क्या होता है, थोड़ा कम होता है, ठीक है ना। तो वायोलेट कलर का एमिशन कम होने की वजह से डिस्प्रेशन भले ज्यादा हो लेकिन फिर भी दिखेगा नहीं, इसी वजह से ब्लू कलर का डिस्प्रेशन क्या होता है, ज्यादा होता है, ठीक है ना। तो हमारा करेक्ट आंसर आएगा ब्लू कलर, ठीक है ना, which is option A. Next part देखते हैं। नेक्स्ट पार्ट है फिल इन द ब्लैंक्स, ठीक है ना। तो इसके अंदर पहला ब्लैंक्स है the molecular formula of cyclohexane is C six H twelve, ठीक है ना। साइक्लोहेक्सेन का फॉर्मूला क्या है, C six H twelve. Next MCQ देख, सॉरी नेक्स्ट ब्लैंक देखते हैं। Argon is present in eighteenth group. कौन से ग्रुप के अंदर आता है, एटीन्थ ग्रुप। क्यों? क्योंकि आर्गन जो है वो मेरा नोबल गैस है और नोबल गैस कौन से ग्रुप के अंदर आते हैं, एटीन्थ ग्रुप के अंदर आते हैं, ठीक है ना। नेक्स्ट ब्लैंक देखते हैं। At the end of digestion the protein gets transformed into simple substance called amino acid. Protein किसके अंदर कन्वर्ट किया जाता है, एमिनो एसिड के अंदर। फैटी एसिड फैट के लिए आता है या तो फिर लिपिड्स के लिए लिख सकते हो आप, और ग्लूकोज जो है वो कार्बोहाइड्रेट्स के लिए होता है, ठीक है ना। ग्लूकोज किसमें से बनता है, कार्बोहाइड्रेट्स में से। यहाँ पर मुझे पूछा गया था खाली प्रोटीन के लिए, तो मेरा आंसर आएगा एमिनो एसिड, ठीक है ना। नेक्स्ट ब्लैंक देखते हैं। In spirogyra sexual asexual reproduction occurs by fragmentation method, ठीक है ना। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि यहाँ पर मेरे पास एक स्पाइरोगायरा में स्पाइरोगायरा है, अगर इसको मैं बीच में से तीन हिस्से कर दूंगा तो ये कितने स्पाइरोगायरा के अंदर डिवाइड हो जाएगा, तीन स्पाइरोगायरा के अंदर डिवाइड हो जाएगा, और बाद में तीनों के तीनों क्या करते हैं, इंडिविजुअली ग्रो करते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि यहाँ पर जो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन हो रहा है वो किसकी वजह से हो रहा है, फ्रेगमेंटेशन की वजह से हो रहा है, ठीक है ना। नेक्स्ट देखते हैं, the power of a lens is minus four dioptre.
Then the lens is, अगर यहाँ पर देखो पावर आपका किसमें है, नेगेटिव में है, तो पावर अगर आपका नेगेटिव है तो लेंस आपका होगा कॉन्केव, याद रखना नेगेटिव पावर कॉन्केव लेंस, ठीक है ना। नेक्स्ट ब्लैंक देखते हैं, तो wind speed should be higher than 15 kilometres, कितनी होनी चाहिए, 15 किलोमीटर से ज्यादा होनी चाहिए to maintain the required speed of the turbine of the wind mill, ठीक है ना। तो 15 किलोमीटर से ज्यादा या तो 15 किलोमीटर का की होगी स्पीड, तभी टरबाइन की स्पीड क्या होगी, मेंटेन रहेगी, ठीक है ना। नेक्स्ट पार्ट देखते हैं, ट्रू और false. The modern periodic table is framed on the basis of atomic mass which is false, ठीक है ना। लास्ट पेपर के अंदर हमने यह देखा था कि भाई मॉडर्न पीरियोडिक टेबल जो है वो बना था एटॉमिक नंबर के थ्रू, ठीक है ना। वो किसके थ्रू बना था, एटॉमिक नंबर के ऊपर से बना था, ठीक है ना। तो यहाँ पर हम बोल सकते हैं कि स्टेटमेंट हमारा क्या है, फॉल्स है, क्योंकि इन लोगों ने बोला है कि एटॉमिक मास से बना हुआ है, ठीक है ना, जो हमारा स्टेटमेंट फॉल्स है। फोर्टीन वाला क्वेश्चन देखते हैं, due to the change in DNA the heredity characteristics come to exist. तो ये हमारा स्टेटमेंट जो है वो ट्रू है, ठीक है ना। ये स्टेटमेंट हमारा क्या है, ट्रू स्टेटमेंट है। The range of the wavelength of visible light is four into ten raise to minus six metre to eight into ten raise to minus six metre. तो स्टेटमेंट मेरा फॉल्स है, क्यों, मैं आपको रीजन बताता हूँ, ठीक है ना। विजिबल लाइट का जो रेंज होता है वो four into ten raise to minus seven होता है, यहाँ पर कितना दिया है, माइनस सिक्स दिया है, ठीक है ना। To eight raise eight into ten raise to minus seven, power अगर माइनस सेवन होती तो स्टेटमेंट ट्रू होता, बट फिलहाल यहाँ पर माइनस सिक्स पावर है तो मेरा स्टेटमेंट क्या रहेगा, फॉल्स रहेगा, ठीक है ना। नेक्स्ट देखते हैं, no source of energy can be completely pollution free. तो स्टेटमेंट करेक्ट है, ठीक है ना। ऐसा कोई भी सोर्स नहीं है जिससे हमको एनर्जी पॉल्यूशन फ्री मिले, ठीक है ना। इवन सोलर के अंदर भी कोई ना कोई पॉल्यूशन तो होता ही है, ठीक है ना। तो ऐसा कोई भी सोर्स नहीं है जो हमें एनर्जी दे और पॉल्यूशन भी ना करे, तो ऐसा कोई भी सोर्स नहीं है, ठीक है ना। तो ये बात सही है। तो यहाँ पर स्टेटमेंट मेरा क्या रहेगा, ट्रू रहेगा, ठीक है ना। तो नेक्स्ट पार्ट देखते हैं, answer the following questions as directed. तो पहला क्वेश्चन क्या है, which is the male sexual hormones, testosterone, ठीक है ना। तो मेल हार्मोन क्या होता है, टेस्टोस्टेरोन, ठीक है ना। नेक्स्ट देखते हैं, what type of the organs are the fore limbs of bird and bat called, ठीक है ना। तो लास्ट पेपर के अंदर ही हमने देखा था कि भाई फोर लिम्स बर्ड और बैट के जो होते हैं वो क्या कहलाते हैं, होमोलोजस ऑर्गन कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं, होमोलोजस ऑर्गन, ठीक है ना, क्योंकि इसका ओरिजिन सेम होता है लेकिन फंक्शन सेम होता नहीं है, ठीक है ना। नेक्स्ट देखते हैं question, if the tails of mice are removed by the surgery in each generation then Can any tailless progeny be produce? नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, ठीक है ना। अगर आप हर एक माइस की टेल्स को कट करते जाओगे तो वो हेरिटेड ट्रेट्स नहीं है, वो एक्वायर्ड ट्रेट्स है। पर एक्वायर्ड ट्रेट्स क्या होते हैं? जनरेशन टू जनरेशन ट्रांसफर होते नहीं है, ठीक है ना। तो अगर हम बेटा माइस की टेल्स को कट करते जाएंगे तो नई प्रोजेनी जो बनेगी उसके अंदर टेल्स तो आएगी ही आएगी, ठीक है ना। तो यहाँ पर हमारा आंसर क्या रहेगा? The progeny of mice will not be tailless because removal of tail can not change in the genes of mice, ठीक है ना। माइस के जीन्स के अंदर कोई चेंज नहीं करेगा, क्यों? क्योंकि ये जो टेल कट करने वाला पार्ट है वो क्या है? एक्वायर्ड ट्रेट्स है, और एक्वायर्ड ट्रेट्स इनहेरिटेड होते नहीं है, ठीक है ना। नेक्स्ट वाला क्वेश्चन देखते हैं। So the symbol of variable resistance in the circuit. तो वेरिएबल रेजिस्टेंस का सिंबल क्या है? दो रेजिस्टेंस के सिंबल है, सॉरी वेरिएबल रेजिस्टेंस के कितने सिंबल्स है? दो सिंबल्स है। आप ए वाला भी लिख सकते हो, ए वाला भी लिख सकते हो और दोनों भी लिख सकते हो, ठीक है ना। या तो फिर आपको यहाँ पर वेरिएबल रेजिस्टेंस की जगह पर रियोस्टेट भी पूछ सकते हैं। Variable resistance is what? Rheostat, ठीक है ना। तो रियोस्टेट का सिंबल पूछे कि वेरिएबल रेजिस्टेंस का सिंबल पूछे, आपको यही आंसर देना है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। What is the approximate age of the sun? Approximate age sun की क्या है? तो कि यह फाइव बिलियन ईयर्स। कितनी है? फाइव बिलियन ईयर्स। अप्रोक्सीमेट एज कितनी रहेगी? फाइव बिलियन ईयर्स, ठीक है ना। What are the decomposers? Decomposers किसको बोलते हैं बेटा? तो ऐसे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स जो क्या करेंगे, कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक सब्सटेंस को ब्रेक डाउन करेंगे सिंपल ऑर्गेनिक सब्सटेंस के अंदर, इसको बोला जाता है डीकम्पोजर्स, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The planting of which tree is beneficial to the industries. देखो यहाँ पर प्रॉपर आपकी टेक्स्ट बुक के इसका आंसर नहीं दिया गया है, लेकिन चैप्टर्स के अंदर बहुत सारी जगह पे बोला गया है कि ये प्लांट्स जो है वो इंडस्ट्रीज के लिए अच्छे होते हैं, ठीक है, या तो बेनिफिशियल होते हैं, ठीक है ना। तो ऐसे कौन कौन से प्लांट्स है? तो जैसे कि है टेंडू, जिसके अंदर से बीड़ी बनाई जाती है, पाइन है, टी है, पीपल है, बनियन है, ठीक है ना, पाउडर है, हर्ब्स है, फ्रूट्स है, नट्स है। अगर ये सारे के सारे प्लांट्स ग्रो किए जाएंगे तो वो हमारे इंडस्ट्रीज के लिए क्या होता है, बेनिफिशियल होते हैं, ठीक है ना। तो आई होप यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। अब देखते हैं next question, match the given pair correctly. तो यहाँ पर आपको बोला गया है पॉन्स। तो ये पॉन्स का काम क्या है पहले वो समझ लेते हैं, ठीक है ना। ये थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड टॉपिक है। ये मेरा जो पॉन्स है ना, पॉन्स के मेन दो फंक्शनिंग है। पहला फंक्शनिंग क्या है कि वो रेस्पिरेशन को कंट्रोल करता है। वो किसको रेगुलेट करता है? रेस्पिरेशन को। और दूसरा इसका काम क्या है, मेड्यूला ओब्लांगाटा जो होता है इसके साथ और स्पाइनल कॉर्ड के साथ वो क्या करता है, कोऑर्डिनेट करता है। क्या करता है? कोऑर्डिनेट। यानी कि मेड्यूला ओब्लांगाटा का जो भी फंक्शनिंग होगा इसको रेगुलेट कौन करेगा? पॉन्स करेगा। और मेड्यूला ओब्लांगाटा का जो वर्किंग है उसके अंदर आता है।
ब्लड प्रेशर का वर्किंग आता है, ठीक है ना। ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने का काम किसका होता है? मेड्यूला ओब्लांगाटा का। बट मेड्यूला ओब्लांगाटा किसके थ्रू रेगुलेट होता है? पॉन्स के थ्रू। तो हम बोल सकते हैं कि पॉन्स क्या करता है? ब्लड प्रेशर को कंट्रोल कर सकता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर हमारा आंसर आएगा ए के साथ आएगा थ्री, ठीक है ना। अब हम बात करते हैं स्पाइनल कॉर्ड। तो स्पाइनल कॉर्ड का काम होता है रिफ्लेक्स एक्शन का, तो हम बोल सकते हैं बी के अंदर आएगा हमारा वन, ठीक है ना। पॉन्स का काम क्या होगा? कंट्रोल ओवर ब्लड प्रेशर, ठीक है ना। एक्चुअल में ये काम किसका है? मेड्यूला ओब्लांगाटा का। बट ये मेड्यूला ओब्लांगाटा को रेगुलेट कौन करता है? पॉन्स करता है। तो इसी वजह से हम बोल सकते हैं कि पॉन्स क्या कर सकता है? ब्लड को, ब्लड प्रेशर को रेगुलेट या तो कंट्रोल कर सकता है, ठीक है ना। तो आई होप यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। अगर इस पेपर को अगर आप अगर इस पेपर के अंदर कोई डाउट्स है तो आप कमेंट सेक्शन के अंदर हमको पूछ सकते हो, वहां पर आपको डाउट का कुछ आंसर मिल जाएगा। अगर ये पेपर का सॉल्यूशन आपको अच्छा लगा है तो आप अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर कीजिए, चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और हो सके उतने ये पेपर को आपके दोस्तों के साथ स्प्रेड कीजिए, ठीक है ना। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक good day and take care.